बच्चों, मैं रविकांत कुमार आप सभी लोगों को अपने चैनल पे स्वागत करता हूं। तो प्यारे बच्चों, आज हम लोग एक नई क्लास के साथ शुरू करेंगे, जिस क्लास का नाम रखते हैं बच्चों संख्या पद्धति। और ये अक्सर क्वेश्चंस में यानी एग्जाम में ये क्वेश्चंस पक्का आते हैं बच्चों। ये रेलवे हो, एसएससी हो, कहीं से भी किसी भी एग्जाम में, एसएससी हो, रेलवे हो बच्चों, या बैंक, डिफेंस, कहीं भी किसी भी के लिए। साथ ही साथ इसको हम लोग हिंदी में टॉपिक नाम दिए बच्चों संख्या पद्धति। संख्या पद्धति में बहुत सारे टॉपिक आते हैं बच्चों। हम शुरू करते हैं क्वेश्चंस को बिना बेवजह बातें की हुए। देखिए पहला क्वेश्चन है बच्चों जीरो पॉइंट वन सिक्स है, ये रूट में है बच्चों, कॉमा है ये जीरो पॉइंट वन सोलह, जीरो पॉइंट वन सोलह का स्क्वायर बच्चों जीरो पॉइंट जीरो फोर है। कहता है इन चारों में से सबसे बड़ी संख्या। देखिए पहला है जीरो पॉइंट वन सिक्स रूट में है बच्चों, जीरो पॉइंट वन सोलह, जीरो पॉइंट वन सिक्स का स्क्वायर बच्चों जीरो पॉइंट जीरो फोर। अब क्या करना है, इसमें सबसे बड़ी पूछता है या छोटी पूछे बच्चों, बड़ी पूछे या छोटी। बहुत ही आसान फंडा है, एकदम आराम से देखिए, बहुत ही मजा आ जाएगा। उम्दा ना लगे तो कहना बच्चों। चलिए बहुत बढ़िया आ रहा होगा। देखिए इसको कुछ नहीं बच्चों, सेम टू सेम लिखेंगे। देखिए ये सोलह का वर्गमूल बच्चों, डेसिमल उसके अंदर है, कुछ मत देखो, डेसिमल बाद में देखेंगे। सोलह का वर्गमूल बच्चों, सोलह का वर्गमूल कितना, चार होता है, आप लिखा देंगे चार, ठीक है। अब डेसिमल देखिए कितना अंक पर बच्चों, दो अंक पर, बाहर निकाले तो एक अंक पर जी, अगर छः अंक पे होगा तो बाहर तीन अंक पे, नौ अंक, ठीक है। अगर बच्चों दस अंक पे हो तो बाहर पाँच अंक पे, यानी कि ध्यान से, तो चार अंक, दो अंक पे था तो बाहर निकला एक अंक पे होगा, तो ठीक है। अब देखिए यहाँ इसके बाद सोलह का बच्चों स्क्वायर है, सोलह का स्क्वायर आप बच्चे जानते हैं दो सौ छप्पन कर देंगे, लेकिन यहाँ पे भी डेसिमल है दो अंक पर, तो दो अंक पर जब डेसिमल बच्चों, तो इसको जब स्क्वायर पे है तो चार अंक पे बैठेगा, कितना अंक पे बैठेगा, चार अंक पे, कितना अंक पे, चार अंक पे। तो यहाँ सर तीन है, तो आप इसके आगे लगा दे जीरो एक, ठीक है, zero point zero two five six. अब बच्चे ये भी एल उतार देंगे, यानी सेम टू सेम। अब देखिए दो अंक, देखिए इसमें दो अंक है, इसमें दो अंक नहीं है सर, तो दो अंक नहीं है तो देखिए दशमलव के बाद एक अंक है ना, इसके आगे बैठा दिए दो अंक, ये हो गया, ये भी दो अंक हो गया, ये भी दो अंक। अब देखिए ये बड़ा है, सोलह बड़ा है, सोलह से बड़ा चालीस है, और ये तो जीरो टू है, ये जीरो फोर। तो बताइए सबसे बड़ी संख्या तो यानी कि चालीस, तो चालीस वाला ऑप्शन देखिए इसके सामने देखिएगा, यानी इसके सामने ये है, यानी अंडर रूट जीरो दशमलव वन सिक्स हमारा आंसर। अगर छोटी कहता बच्चों, छोटी कहता तो देखिए बड़ी आपने चेक कर दिया, छोटे के लिए बच्चों देखिए ये है, क्योंकि देखिए जीरो पॉइंट वन सिक्स ये इससे ये, यानी सबसे बड़ी ये है बच्चों और सबसे छोटी ये है, देखिए ना जीरो पॉइंट जीरो टू है, ठीक है। तो आपका छोटी बता दिया मैंने बच्चों और बड़ी भी। जल्दी से नोट कर लेंगे हम, अगले क्वेश्चंस के लिए प्रिपेयर है, जल्दी से याद कर निकाले जल्दी से। सब लोग का बच्चों हो गया होगा। हम नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर आते हैं बच्चों, ध्यान से। इसी तरह का क्वेश्चन है बच्चों, जीरो पॉइंट वन का whole square, zero point zero one two one है, ठीक है, जीरो पॉइंट वन टू है, और एक और बच्चे चौथा है जीरो पॉइंट, ठीक है, यानी कि आपके पास जो है इसमें तीन जीरो है यार। देखिए इसमें जो है बच्चों ध्यान से एक बार, जीरो पॉइंट वन का होल स्क्वायर है, ठीक है, इस पे रूट है बच्चों zero point zero one two one है, एक और है देखिए जीरो पॉइंट वन टू है, एक और है बच्चों zero point zero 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 four. इन चारों में से बताना है बच्चों कि सबसे बड़ी कौन है, इन चारों में से बताना है सबसे बड़ी कौन है बच्चों। सबसे बड़ी के लिए बहुत ही उम्दा और आसानी से, सब चारों के लिए बहुत ही आसान तरीका बच्चों, ध्यान से देखिए। वन का स्क्वायर देखिए एकदम आराम से आराम से, वन का स्क्वायर बच्चों वन, लेकिन एक अंक पर डेसिमल है तो बताया था मैंने कि एक अंक पर स्क्वायर हो रहा है तो दो अंक पे बैठेगा, दो अंक कैसे, इसके आगे एक जीरो बना लेंगे, बस हो गया काम, यानी जीरो पॉइंट जीरो वन हो गया। एक का स्क्वायर एक, दशमलव एक अंक पर तो बाहर होगा तो दो स्क्वायर पर, क्यों स्क्वायर है इसलिए। देखिए रूट में है, देखिए पहले देखिए एक सौ इक्कीस का वर्गमूल तो बच्चों ग्यारह, एक सौ इक्कीस का वर्गमूल ग्यारह, कितना अंक है एक दो तीन चार, डेसिमल के बाद चार, तो बताए थे कि रूट में जब रहेगा तो आधा करना है, स्क्वायर में दोगन देना है, रूट में आधा करना है, स्क्वायर में दोगन देना है बच्चों। देखिए चार अंक पर है तो बाहर निकलेगा तो दो अंक पे, ठीक है, ये हो गया इसके सामने। इसके देखिए इसको कुछ नहीं करना बच्चों, सेम टू सेम रखेंगे, इसको सेम टू सेम, इसको बच्चों चार का वर्गमूल दो, दशमलव के अंक पर है चार अंक पर, बाहर निकलेगा दो अंक पे, बाहर निकलेगा दो अंक पे, यानी जीरो पॉइंट जीरो टू। अब बच्चों देखना है सबसे बड़ी, देखिए ये जीरो पॉइंट वन है, ये वन वन ठीक है, ये यानी सबसे बड़ी नंबर जो है बच्चों ये, तो आपका आंसर दिखेगा ये वाला, आपका ऑप्शन में ये दिखेगा सबसे बड़ी। अगर छोटी कहता बच्चों तो छोटी वाला ये है, छोटी ये देखिए लिख दे रहे हैं ये छोटी है और ये वाला ऑप्शन बड़ी है, तो ऑप्शन ये नहीं रखेगा। देखिए इसके सामने ये दिखेगा और इसके सामने एटीज वाला ही दिखेगा। बच्चे समझ गए होंगे। हम आगे चलते हैं फिर से और दूसरे सवालों को लेकर के। जल्दी से बच्चे नोट्स करें। देखिए बच्चों ये एक हो गया, एक हो गया बच्चों। देखिए पांच है बच्चों, चार ऑप्शन है, एक दो तीन चार। इन चारों में बताना है बच्चों कि सबसे बड़ी, सबसे बड़ी देखिए रूट में है ये जीरो पॉइंट जीरो नौ, ये रूट में बच्चों three, zero point zero six four, ये भी रूट में बच्चों zero point five, three by five. इस बच्चों को बताना है आपको कि कौन बड़ी कौन छोटी होगा बच्चों। ध्यान से लगाइए, सभी लोग का आंसर रेडी है बच्चों। कितना आसान और उम्दा है। देखिए क्या करना बच्चों, इसको वर्गमूल है नौ का वर्गमूल बच्चों तीन, नौ का वर्गमूल तीन, बाहर में कितना देखिए दो अंक पर दशमलव है तो बाहर एक अंक पर, यानी इसका मान हो जाएगा जीरो पॉइंट थ्री। इसका देखिए ये नुकीला में तीन, इसको घनमूल निकालना बच्चों, तो चौसठ का घनमूल कितना चार बच्चों। देखिए दशमलव किन अंक पर तीन, तो घनमूल जब रहेगा तो तीन का पेड़ लगाना है, वर्गमूल में दो से भाग देना है, वर्गमूल में दो से, ठीक है, आधा करना है, घनमूल में तीन, तो तीन अंक पर है तो बाहर आएगा तो एक अंक पर जीरो पॉइंट फोर। अब इसको एज it is लिखेंगे यार, सेम टू सेम। इसको देखिए तीन बाई पाँच, इसको भाग देंगे तो भाग में लगेगा जीरो और छः पंच तीस। अब देखिए यानी zero point three, zero point four, zero point five, zero point six. अब बड़ा पूछा है यार तो जीरो पॉइंट सिक्स है, तो आपका ऑप्शन होगा ये वाला, ये ऑप्शन में दिखते रहेगा बच्चों, आंसर होगा थ्री बाई फाइव। ये नहीं दिखेगा आपको, दिखेगा क्या थ्री बाई फाइव। चलिए बच्चों जल्दी से नोट करें, जल्दी से बच्चों सभी लोग नोट करें, हम अगला सवाल के लिए प्रिपेयर हैं। सभी लोग को हो गया होगा तो बच्चे हम आगे चलते हैं। स्क्रीनशॉट लेने जल्दी से। सभी लोग बहुत ही उम्दा और अच्छे सवाल को है बच्चों। देखिए बच्चों ध्यान से, अभी हम जो सवाल चल रहे हैं देखिए पावर के रूप में हो, जैसे देखिए तीन के पावर पचास है, तीन के पावर पचास बच्चों, चार के पावर जो है चालीस है, पाँच के पावर तीस है, पाँच के पावर तीस है, छः के पावर बीस है। देखिए यानी कि इसका मतलब तीन के पावर आपको दिख रहा होगा पचास, चार के पावर चालीस, पाँच के पावर तीस, छः के पावर बीस। ये कहता है इन चारों में से सबसे बड़ी, सबसे बड़ी भी कह सकते हैं बच्चों, छोटी पावर में घबराना नहीं है बच्चों, घबराना एकदम जरा सा भी नहीं है। क्या करना है आपको, देखिए एकदम बहुत ही आसान सवाल है बच्चों, बहुत ही आसान। क्या करना है बच्चों, ध्यान से, कुछ नहीं करना है। देखिए इसमें पचास है, चालीस है, पावर वाला देखिएगा, पावर में सिर्फ पचास, चालीस, तीस और कितना बीस, सभी में कॉमन क्या है, तो दस से कटता है बच्चों, कितना से कटता है, दस से। तो आप यानी कि चाहे आप ऐसे देखिए ध्यान से, सभी में दस से, तो यानी दस कॉमन है बच्चों, दस कॉमन है तो दस को हटा सकते, देखिए डायरेक्ट हटा सकते हैं बच्चों, दस सभी में था, हटा सकते हैं हम आराम से एक बार में। तीन के पावर पाँच बच्चों एटी वन, सॉरी तीन के पावर पाँच होता है दो सौ तैंतालीस, तीन के पावर चार, चार होता है इक्यासी या पाँच में दो सौ तैंतालीस बच्चों, दो सौ तैंतालीस। अब चार के पावर चार, तो चार के पावर चार, देखिए चार के पावर चार यानी चार चार बार होगा बच्चों, तो चार चार बार होता है बच्चों दो सौ छप्पन, चार चार बार दो सौ छप्पन, पाँच तीन बार तो यानी कि एक सौ पच्चीस, पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस, छः के पावर दो छत्तीस। कहता है सबसे बड़ी, तो सबसे बड़ी देखिए दो सौ तैंतालीस है, दो सौ छप्पन है, एक सौ पच्चीस है, छत्तीस, तो आपको सबसे बड़ी कौन, दो सौ छप्पन। तो आपको दो सौ छप्पन नहीं दिखेंगे बच्चे आंसर में, आंसर में दिखेंगे चार के पावर चालीस, चार के पावर चालीस, चार के पावर चालीस। कुछ नहीं करना बच्चे, बहुत सारा भी सवाल चलेंगे, ध्यान से देखते रहिए। और भी सवाल इस समाज में नहीं आएगा तो हम तुरंत एग्जाम्पल लेते हैं बच्चों। देखिए अगला एग्जाम्पल, देखिए ध्यान से, देखिए ध्यान से, दो के पावर दो सौ पचास, ठीक है, तीन के पावर एक सौ पचास, आगे दो के पावर दो सौ पचास, तीन के पावर एक सौ पचास, पाँच के पावर एक सौ, चार के पावर दो सौ। अब ये कहता है बच्चों कि इन चारों में सबसे बड़ी क्या है, दो के पावर दो सौ पचास, तीन के पावर डेढ़ सौ, पाँच के पावर एक सौ। अब देखिए सबसे पहले बताया कि जब पावर अलग अलग हो, पावर क्या हो अलग, तो समान करना है यार, तो समान कर देखिए दो सौ, सौ, डेढ़ सौ, अढ़ाई सौ, क्या कॉमन है यार, पचास कॉमन है, पचास से सौ भी कटेगा, दो सौ भी कटेगा, डेढ़ सौ भी कटेगा, अढ़ाई सौ भी कटेगा, यानी सभी नंबर कितना से कट जाएंगे, पचास से। तो बच्चे पचास से कटेंगे, तो देखिए दो के पावर पचास, तो देखिए पांच बार में बच्चों, पांच बार में ये पचास से काटेंगे तीन बार में, यार कैसे हो जा रहा है, तीन बार में, ठीक है, सौ काटेंगे दो बार में, चार सौ चार बार में। देखिए दो के पावर पाँच, दो के पावर पाँच, दो के पावर पाँच कितना बच्चों बत्तीस, तीन जो है पचास से काटेंगे तीन, ठीक है, तो तीन के पावर तीन सत्ताईस बच्चों, पाँच के पावर दो तो पच्चीस बच्चों, चार के पावर चार तो दो सौ छप्पन। पूछेगा सबसे बड़ी, सबसे बड़ी देखिए सबसे बड़ी दो सौ छप्पन है बच्चों, तो इसका आंसर चार के पावर दो सौ। अगर छोटी पूछा तो सबसे छोटे पच्चीस है, तो पाँच के पावर एक सौ, पाँच के पावर एक सौ। बच्चों ध्यान से एकदम सवाल को समझिए, एक बार कहिए रिपीट देते हैं, एक बार कहिए रिपीट देते हैं, ध्यान से बच्चों सभी लोग के लिए। <coughs> देखिए दो के पावर दो सौ पचास, ठीक है बच्चों, तीन के पावर डेढ़ सौ, पाँच के पावर एक सौ, चार के पावर दो सौ। देखिए पचास कॉमन बच्चों, तो पचास से काटिएगा तो पांच बार में, पचास से काटेगा तीन बार में, पचास से काटेगा दो बार में, पचास से काटेगा बच्चों चार बार में। दो के पावर पाँच बच्चों, दो के पावर देखिए लिख देना नहीं समझ में आता है, दो के पावर पाँच बत्तीस, दो पाँच बार गुना होगा, दो दूने चार, दूना आठ, दूने सोलह, दूना बत्तीस। तीन के पावर जो है सॉरी हाँ तीन के पावर तीन है, तो तीन के पावर तीन सत्ताईस। कैसे पचास से कटेगा तीन बार में, पाँच के पावर दो यानी पाँच के पावर दो पच्चीस बच्चों, चार के पावर चार यानी दो सौ छप्पन। सबसे बड़ी कहेगा तो ऑप्शन बच्चों दिखेगा चार के पावर दो सौ, चार के पावर दो सौ। जल्दी से बच्चों कॉपी करें, मज़ा आ रहा होगा यार, एकदम बढ़िया आ जाएगा। समस्या आपको निदान एकदम कर देंगे बच्चों, किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं बच्चों। अब बच्चों हम लोग चलते हैं आगे। देखिए बहुत सारे क्वेश्चंस बच्चे ध्यान से, बहुत इजी वे में, बहुत इजी वे में देखिए ध्यान से इस तरह के भी क्वेश्चन आते हैं बच्चों। अभी बहुत क्वेश्चन देंगे बच्चों ध्यान से। देखिए चौवालीस प्लस यहाँ है दस हजार। इसको बच्चों इसको कहता है, देखिए अगर स्क्वायर याद है बच्चों, वर्गमूल याद है तो बहुत ही आसान है, उम्दा है, उम्दा उम्दा, एकदम पेन फ्री है बच्चों। देखिए दस हजार ये सौ का वर्गमूल होगा। अंतिम से चलना है, कहाँ चलना है? अंतिम से। कहाँ चलना है बच्चों? अंतिम से चलना है। चलना कहाँ से बच्चों? अंतिम से। दस हजार का वर्गमूल निकालिए बच्चों तो सौ, और सौ इसमें जोड़ दीजिए तो एक सौ चवालीस। देखिए सौ जोड़िएगा तो एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस का वर्गमूल बच्चों बारह, और इसमें जोड़ दीजिए बारह चार सोलह, और सोलह का वर्गमूल बच्चों कितना? चार, तो हमारा आंसर कितना? चार। एक बार रिपीटेशन, दस अंतिम से दस हजार का वर्गमूल कितना? सौ। देखिए समझ में नहीं आ रहा है, दो याद नहीं है सर, कोई बात नहीं है। चार अंक, चार अंक का है, देखिए बाहर दो अंक का होगा तो सौ का निकलेगा, ये सौ सौ का होगा, सौ तो एक सौ चवालीस में आ जाएगा, और जोड़ दीजिए सर तो सौ में जोड़िएगा चवालीस तो एक सौ चवालीस हो गया। अब एक सौ चवालीस का वर्गमूल निकालेंगे बच्चों बारह, अब बारह इसमें चार जोड़ेंगे सोलह, सोलह का वर्गमूल कितना? चार, तो हमारा आंसर होगा बच्चों चार। जल्दी से लिखिए, बहुत सारा क्वेश्चन चलेंगे बच्चों ध्यान से। जल्दी से लिख लें, नोट्स बुक कर लें बच्चों, जल्दी लिखिए सभी लोग, बहुत सारे क्वेश्चन चलेंगे बच्चों। इस तरह क्वेश्चन हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए ध्यान से। एक सौ उनतीस प्लस दो सौ सोलह प्लस अड़सठ प्लस एक सौ उनहत्तर, ये ऐसा बच्चों। इसका देखिए पेन फ्री सवाल है, पेन फ्री सवाल है बच्चों, ध्यान से देखिए, मजा आ जाएगा, एकदम मजा आ जाएगा बच्चों, देखते ही आंसर, देखते ही देखिए। एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल निकालिए बच्चों तेरह, एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल बच्चों तेरह, और अड़सठ में तेरह जोड़िए बच्चों तो इक्यासी होता है बच्चों, कितना होता है? इक्यासी, इक्यासी का वर्गमूल कितना बच्चों? नौ, यहाँ वर्गमूल है ना, तो वर्गमूल निकाल दीजिए बच्चों नौ। अब देखिए दो सौ सोलह में नौ जोड़ दीजिए बच्चों तो दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस का वर्गमूल बच्चों पंद्रह, दो सौ पच्चीस का वर्गमूल <clears throat> पंद्रह, एक सौ उनतीस में पंद्रह जोड़िए बच्चों, एक सौ उनतीस से पंद्रह जोड़िएंगे तो एक सौ कितना? चवालीस, और इसका आखिरी में ही वर्गमूल निकालेंगे तो आंसर आ जाएगा बारह। दोबारा से देखिए एक सौ उनहत्तर में वर्गमूल निकालेंगे कितना बच्चों? तेरह। देखिए ऐसा था बच्चों,
बीस से तीस तक के डालते हैं।